हेलो एवरीवन, तो फाइनली जो है एनटीए ने जो है CUET का जो है नोटिस रिलीज़ कर दिया है। नोटिफिकेशन ऑफिशियली आ गई है, application form को लेकर नोटिस आ गया है और CUET की प्रिपरेशन भी जो है आपकी फर्स्ट अप्रैल से जो है स्टार्ट करा दी जाएगी। ज़्यादा से ज़्यादा कोर्सेज़ की प्रिपरेशन स्टार्ट कराई जाएगी ताकि आप लोगों को कोई प्रॉब्लम ना हो और सारे जितने भी एंट्रेंस टेस्ट हैं अगर हम बात करें कवर करा जाएगा ज़्यादा से ज़्यादा और आपको इसके लिए कोई चार्जेस कुछ भी नहीं, फ्री ऑफ कॉस्ट आपकी सारी प्रिपरेशन जो है इस चैनल पे कराई जाएगी। चलिए देखते हैं कि आप पहले Official Notice कैसे देख सकते हैं, फिर हम इसमें जो है डिटेल में बात करने वाले हैं। सबसे पहले आपको एनटीए की साइट पर विजिट करना है, N T A dot A C dot in. तो जैसे ही आप एनटीए की साइट पर विजिट करेंगे, साइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इस तरीके से पेज आ जाएगा। फिर आपको क्या करना है, फिर आपको जो है स्क्रॉल डाउन करना है आपको, और यहाँ पे हम जो है चलिए डेस्कटॉप साइट जो है ओपन कर लेते हैं ताकि आपको बहुत अच्छे से दिखे। अब यहाँ पे अबाउट एनटीए और लेटेस्ट एनटीए में आपको यहाँ पर ये पब्लिक नोटिस दिख रहा होगा। आपको यहाँ पर रीड मोर पे क्लिक करना है। तो जैसे ही आप जो है रीड मोर पे क्लिक करेंगे, इसका पीडीएफ जो है डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। अब देखिए पीडीएफ डाउनलोड हो गया। अब पीडीएफ डाउनलोड होने के बाद आप इसमें ये देख पाएंगे पब्लिक नोटिस CUET UG 2022, ये आप देख सकते हैं जो है ट्वेंटी सिक्स्थ मार्च आज ही ये नोटिस आया है। ठीक है, चलिए अब इसमें देखते हैं एक एक करके। कंडक्ट ऑफ दी, मैं आपको इसमें जो है डायरेक्ट डायरेक्ट सारी मेन चीज़ें फटाफट बताऊंगा ताकि आप लोगों का एक भी टाइम वेस्ट ना हो। Conduct of the common universities entrance test सिर्फ और सिर्फ ये यूजी कोर्सेज के लिए, यानी जो बच्चे ट्वेल्थ पास होते हैं उन बच्चों के लिए, ताकि आप उसके बाद ग्रेजुएशन में admission लेते हैं। For under graduate programme in central universities, अगर आप सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में admission लेना चाहते हैं अकेडमिक सेशन 22-23, तो उसके लिए आपको CUET देना ही पड़ेगा। आप किसी भी कॉलेज में admission लेना चाहते हैं किसी भी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में, चाहे वो दिल्ली यूनिवर्सिटीज़ हो, चाहे वो बनारस हिंदू यूनिवर्सिटीज़ हो, चाहे वो जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटीज़ हो, कौन कौन सी यूनिवर्सिटीज़ होगी उसके बारे में भी हम बात करेंगे। The NTA, National Testing Agency, is established by Ministry of Education. तो NTA established Ministry of Education, earlier known as, तो Ministry of Education को अगर हम बात करें, इससे पहले कहा जाता था Human Resource Development, Ministry of Human Resource Development। ठीक है, चलिए इसमें हमने ये बात कर ली। चलिए आगे बात करते हैं। National Testing Agency has entrusted with the responsibility of conducting under graduate entrance test. ये तो हमें शुरू से ही पता था कि जो CUET होना है वो कंडक्ट कराने वाली एजेंसी एनटीए ही है, जो कि ये टेस्ट कंडक्ट करवा सकती है। अब CUET will be conducted in computer based test होगा। कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट कैसे? आपको जो है सेंटर पे जाना पड़ेगा, एनटीए आपको सेंटर अलॉट करेगा, सेंटर आपके एडमिट कार्ड में होगा, उस सेंटर पे जाके आपको एग्जाम देना होगा। अब कैसे देना होता है एग्जाम, इस एग्जाम की भी प्रैक्टिस आपको कराई जाएगी ताकि आप लोगों को कोई भी वहाँ दिक्कत ना हो कि किस तरीके से कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट दिया जाता है।
चलिए आगे देखते हैं। Detail of the program offer by central universities is being made available on their respective websites. चलिए ऑनलाइन जो application form है वो कब से ओपन हो जाएंगे? सेकेंड अप्रैल से आप ऑनलाइन फॉर्म फिल कर पाएंगे। फॉर्म कैसे फिल करना है उसकी भी वीडियो चैनल पे बनाई जाएगी। जैसे ही फॉर्म स्टार्ट होंगे सबसे पहले आपको वीडियो बना के अपडेट किया जाएगा। चलिए अब एग्जामिनेशन स्ट्रक्चर के बारे में बात कर लेते हैं जो कि सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। CUET UG 2022 will consist of the following four section. चार सेक्शन जो है होने वाले हैं, section 1A, section 1B, section 2 और सेक्शन 3। अब सेक्शन 1A जिसमें बात की गई है 13 लैंग्वेजेस के बारे में बात की गई है। सेक्शन 1B 19 लैंग्वेजेस के बारे में बात की गई है। सेक्शन 2 27 डोमेन स्पेस, अभी एक एक करके हम हर पॉइंट पे बात करेंगे। सेक्शन 3 जो कि जनरल टेस्ट है। Choosing option from each section is not mandatory. Her section में आपको जो है चूज करना मैंडेटरी नहीं है। Choices should match the requirement of the desired universities. ठीक है, चॉइसेस रहेंगी। चलिए आइए अब एक एक करके हम जो इसमें बात कर लेते हैं। पहले सेक्शन 1A और सेक्शन 1B लैंग्वेजेस, इसमें 13 डिफरेंट लैंग्वेजेस हैं। एनी ऑफ दीज लैंग्वेज में भी चूज, आप इसमें से कोई भी लैंग्वेज चूज कर सकते हैं। क्वेश्चन कितने अटेम्प्ट करने हैं इसमें आपको? 40 question to be attempted out of 50 in each language, यानी आपको 50 क्वेश्चन दिए होंगे उसमें से आपको 40 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं। उसके लिए आपको टाइम दिया जाएगा 45 मिनट्स फॉर ईच लैंग्वेज। हर लैंग्वेज के लिए आपको 45 मिनट्स दिए जाएंगे। Language to be tested through reading, comprehension, वही पैसेज की बात कर रहे हैं यहाँ पे, based on different types of passage, factual, literary and narrative, literary aptitude and vocabulary. तो इसलिए जो है लैंग्वेज के लिए आपको ऐसे ही section 1B there are 90, अभी लैंग्वेजेस क्या है अभी मैं आपको दिखाने वाला हूँ कौन कौन सी लैंग्वेजेस हैं। There are 90 language, any other language apart from those offered from section 1A may be choose. चलिए आइए इसमें देख लेते हैं कौन कौन सी लैंग्वेजेस है, आइए मैं आपको वो भी बताता हूँ। अब बात करते हैं सेक्शन 2 डोमेन जो कि सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। अब इसमें देखिए there are 27 domain specific subject being offered under this section. अब देखिए यहाँ पर 27 जो है डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट्स है। अभी कौन कौन से वो भी अभी मैं आपको बताने वाला हूँ। एंड कैंडिडेट may choose a maximum to of 6 domain as desired by the applicable universities. तो यहाँ पे आप जो है मैक्सिमम जो है, मैक्सिमम की बात की जा रही है, आप 6 से ज़्यादा नहीं चूज करते। मैक्सिमम मतलब 6 मैक्सिमम है, ठीक है। अब इसमें देखिए 40 questions to be attempted out of 50, तो 50 में से आपको 40 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। अब जो यहाँ पे आपका syllabus में जो क्वेश्चंस आएंगे वो कहाँ से आएंगे, एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन होंगे पहले, और सेकंड चीज़ जो कि आपका क्लास ट्वेल्थ का एनसीईआरटी syllabus है। देखिए यहाँ पे लिखा है ना MCQ based on NCERT class twelfth, यानी आपके पास एनसीईआरटी होनी चाहिए और एनसीईआरटी से ही आपको सारे क्वेश्चन जो है कवर कराए जाएंगे चैनल पे, जिस भी टाइप के क्वेश्चंस बन सकते हैं।
सेम बात 45 मिनट्स दिया जाएगा आपको ईच मनी हर के लिए, डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट्स के लिए। अगला देख लेते हैं सेक्शन थ्री जो कि जनरल टेस्ट है। For any such under graduate programme programme being offered by universities where a general test is, अब जिस प्रोग्राम के लिए जनरल टेस्ट यूज़ किया जाएगा एडमिशंस के लिए, जैसे कि वोकेशनल जो प्रोग्राम्स होते हैं, तो आप इसमें भी देख लीजिए कितने क्वेश्चन, 75 क्वेश्चंस होंगे, आपको 60 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने पड़ेंगे। एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन रहने वाले हैं इसमें। General knowledge, current affairs, general mental ability, numerical, ये तो बेसिक्स syllabus है जो कि नॉर्मली हर एंट्रेंस एग्जाम का होता है। तो अगर आप इस टाइप के कोर्सेज में admission लेना चाहते हैं और जिसमें जनरल टेस्ट कंसीडर है, तो उसके लिए आपको जो है सेक्शन थ्री तो कंसीडर, इसमें आपको सिक्सटी मिनट दिए जाएंगे क्योंकि सिक्सटी क्वेश्चन हैं। चलिए अब लैंग्वेजेस में देख लेते हैं। इसमें यहाँ पे लैंग्वेजेस में ये सारी लैंग्वेजेस है, तमिल, तेलुगु, कन्नड़ा, मलयालम। अब देखिए, अब आपको फर्स्ट तो चूज़ करना ही पड़ेगा सेक्शन वन है। अगर आप लैंग्वेज से रिलेटेड कोर्सेज करना चाहते हैं जैसे फ्रेंच, स्पेनिश, जर्मन, तो आपको ये भी चूज़ लैंग्वेज, इसमें कौन कौन सी नाइनटीन लैंग्वेजेस है जो कि आप जो है कर सकते हैं। तो ये यहाँ पे लिस्ट दे दी। एक एक करके हम इस पर भी अलग अलग से वीडियोज़ बनाई जाएगी। अब बात कर लेते हैं domain specific subjects. First accountancy, book keeping, biology, biological studies, biotechnology, business studies, chemistry, computer science. तो ये यहाँ पे 27 जो है अगर हम देखें डोमेन स्पेसिफिक आपको जो है सब्जेक्ट्स दे रखे हैं, तो आपको अपने पसंद के सब्जेक्ट्स पढ़ने। देखिए लीगल स्टडीज़, अब जो बच्चे मान लीजिए अब आप अकाउंटेंसी, आप कॉमर्स फील्ड से हैं तो आपको अकाउंटेंसी, बिजनेस स्टडीज़ पे वर्क करना पड़ेगा। आप आर्ट्स फील्ड से हैं तो आपको ह्यूमैनिटीज़ के डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट चूज़ करेंगे। तो आप जिस फील्ड से हैं आप उसी फील्ड से रिलेटेड डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट्स आपको चूज़ करने हैं। अब देखिए यहाँ पे आगे बात करते हैं, अब आप क्या-क्या चीज़ें, क्या-क्या चीज़ें कितना मैक्सिमम चूज़ कर सकते हैं। A candidate can choose a maximum of any three languages. आप मैक्सिमम जो है तीन लैंग्वेजेस चूज़ कर सकते हैं from section A and section one A और सेक्शन वन बी। तो ये आपको ध्यान रखना है, तीन से ज़्यादा नहीं, एक साथ की बात की गई। देखिए यहाँ पे टेकन टुगेदर, ठीक है। अगला सेक्शन टू ऑफर 27 सब्जेक्ट्स, इसमें तो हमने बात कर ही ली है, मैक्सिमम सिक्स सब्जेक्ट्स। सेक्शन थ्री जो कि जनरल टेस्ट है, ठीक है। चलिए आगे देख लेते हैं, और यहाँ पे बात की गई है मोड ऑफ टेस्ट के बारे में हमने बात कर ही ली है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है, टेस्ट पैटर्न ऑब्जेक्टिव टाइप रहेगा, multiple choice question, medium thirteen languages, यहाँ पे ये बात हो गई है। syllabus के बारे में आपको बात कर ली गई है, सेक्शन वन, सेक्शन टू, सेक्शन थ्री, और रजिस्ट्रेशन, रजिस्ट्रेशन के बारे में बात हो गई। लेवल ऑफ क्वेश्चंस अगर हम बात करें, सारे क्वेश्चंस आपके जो है सीबीएसई बुक के syllabus से आने वाले हैं। नंबर ऑफ अटेम्प्ट अगर हम बात करें, देखिए अब यहाँ पर जो है कुछ चेंजेस दिखाएं। इफ़ एनी यूनिवर्सिटीज़, अगर कोई यूनिवर्सिटीज़ परमिट करती है student of previous year of class twelfth students, यानी जो पहले class twelfth, to take admission in the current year also, मतलब करंट ईयर में भी एडमिशंस, तो such students would also be eligible to appear in CUET UG 2022। ठीक है, अब choice of language and subjects के बारे में ये बात कर ली हमने। तो ये नोटिस में जितनी भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं हमने जो है फटाफट जो है डिस्कस कर ली है। अब हम जो है प्रिपरेशंस स्टार्ट कर लेते हैं क्योंकि ऑफिशियली syllabus आउट हो गया है। ठीक है, तो मिलते हैं जो है नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.